Hello students, welcome to education hub, myself Navjeet Kaur. आज हम करेंगे class 3rd का chapter third, statements and their types. First of all statement होती क्या है ये देखते हैं हम। Sentence that tell us something are called statement. It mean ऐसे वाक्य जो हमें कुछ बताते हैं वो क्या कहलाती हैं? Statement कहलाती हैं। They begin with capital letter and end with full stop. और वो हमेशा कहाँ से शुरू होते हैं? कैपिटल लेटर से शुरू होते हैं और एंड किससे होते हैं? फुल स्टॉप से एंड होते हैं। ऐसे वाक्य जिससे हमें कुछ पता चलता है वो वाक्य क्या कहलाते हैं? Statement कहलाते हैं। और हमेशा स्टार्ट कहाँ से होंगे? कैपिटल लेटर से, और एंड किससे होंगे? फुल स्टॉप से एंड होते हैं। अब हम देखते हैं कि Statements कितने टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है? Positive statement. फर्स्ट क्या है हमारी? Positive statement. Positive statement it mean जिससे हमें सकारात्मक वाक्य हो, जिससे हमें सकारात्मक किसी बात का पता चले, वो क्या कहलाएंगे? पॉजिटिव Statements कहलाएंगे। नेक्स्ट है नेगेटिव Statements. नेगेटिव मतलब उसके नाम से ही पता चल रहा है कि नहीं वाले वाक्य होंगे। जिस वाक्य से हमें नकारात्मक सूचना प्राप्त होती है उसे हम क्या कहते हैं? नेगेटिव सेंटेंस कहते हैं। लास्ट है हमारा क्वेश्चन statement. लास्ट है हमारा क्वेश्चन statement. It mean जिस वाक्य से हमें पता चले कि प्रश्न किया जा रहा है उसे क्या कहेंगे हम? क्वेश्चन statement कहेंगे। चलिए देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स। फर्स्ट क्या है हमारा? We are friends. इससे क्या पता चल रहा है हमें कि हम मित्र हैं। तो ये क्या है? एक सकारात्मक है कि हम मित्र हैं। नेक्स्ट में क्या है? We are not friend. It mean कि हम मित्र नहीं हैं। तो इसमें क्या है? नकारात्मक सूचना मिल रही है हमें कि हम मित्र नहीं है। तो नोट लगाने से सेंटेंस क्या बन गया हमारा? नेगेटिव बन गया। पॉजिटिव में क्या था? वी आर फ्रेंड्स, हम मित्र हैं। ये एक सकारात्मक सोच थी, तो ये क्या है? Positive statement. और जब इसी पॉजिटिव statement में हमने नोट ऐड कर दिया, आर के बाद हमने नोट ऐड कर दिया, तो ये कौन सी statement बन गई? नेगेटिव statement बन गई है। ओके, उसके बाद है थर्ड statement, क्वेश्चन statement. इसमें क्या है कि हमें क्या करना है? क्वेश्चन पूछना होता है। जैसे ये हमारा है वी आर फ्रेंड्स, हम मित्र हैं। इसको अगर हमने क्वेश्चन में कन्वर्ट करना हो तो क्या करेंगे? इसका जो ये हेल्पिंग वर्ब है उससे हम कहाँ लगा देंगे?
सब्जेक्ट से पहले लगा देंगे। आर वी फ्रेंड्स, क्या हम मित्र हैं? तो जब हम हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट से पहले लगा देंगे तो वो क्या बन जाएगा? क्वेश्चन बन जाएगा। आर वी फ्रेंड्स, और लास्ट में इसके क्या लगता है हमारे क्वेश्चन मार्क लगाया जाता है, जिससे हमें पता चलता है कि ये कौन सी statement है, क्वेश्चन statement है। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट देखते हैं, she is a good girl. तो क्या पता चल रहा है हमें? पॉजिटिव थिंग पता चल रही है कि वह एक अच्छी लड़की है। तो ये कौन सी statement होगी? पॉजिटिव statement. अब इसी को देखिए नेगेटिव में कैसे बनाएंगे। She is not a good girl, वह अच्छी लड़की नहीं है। तो ये कौन सी statement बन गई? नॉट लगाने से नेगेटिव statement बन गई। अब इसी को जब हम क्वेश्चन statement बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे? हेल्पिंग वर्ब जो है हमारा इज पहले आएगा, is she a good girl, और लास्ट में क्या लगेगा हमारा? क्वेश्चन मार्क लगेगा, जिससे हमें पता चलता है, इस क्वेश्चन मार्क से भी हमें क्या पता चलता है कि ये जो statement है वो क्या है, क्वेश्चन statement है। ओके, नेक्स्ट है she can solve this sum, कि वह यह सम सॉल्व कर सकती है, यह सम हल कर सकती है। तो नॉट लगाना है तो क्या बनेगा हमारा? She can not solve this sum, वह यह सम जो है वो हल नहीं कर सकती, वह यह सवाल हल नहीं कर सकती। तो नॉट लगाने से हमारा क्या बन गया? नेगेटिव सेंटेंस बन गया। अब इसी को ही हमने क्वेश्चन statement में बनाना हो तो कैसे बनेगा? Can she solve this sum. Can को हमने पहले लगा दिया शी से, can she solve this sum, और लास्ट में क्या लगा देंगे हम? क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा they will go on a picnic. It mean कि वे पिकनिक पर जाएंगे। तो इससे क्या पता चल रहा है हमें? सकारात्मक विचार का पता चल रहा है कि वे पिकनिक पर जाएंगे। और अगर हम कहें कि वे पिकनिक पर नहीं जाएंगे तो इट मीन हमें नकारात्मक सोच का पता चल रहा है, नकारात्मक वाक्य का पता चल रहा है। तो ये कौन सा वाक्य हो जाएगा हमारा? Negative statement. They will not go on a picnic, कि वे पिकनिक पर नहीं जाएंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन statement बनाना हो तो will they go on a picnic, कि क्या वे पिकनिक पर जाएंगे, और लास्ट में क्या लगेगा हमारा? Question mark. Okay students, I hope आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि Statements क्या होती हैं और उसके types क्या होते हैं, positive statements, negative statements and question statements. Thank you.